नमस्कार, मैं हूं शिवानी, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तीन अगस्त। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर। B T S C Patna ने बारह हजार सात सौ इकहत्तर पदों पर निकाली बम्पर भर्तियां। बिहार में अब आधार से जोड़ा जाएगा मतदाता पहचान पत्र। गणित और विज्ञान विषय में रुचि रखने वाले छात्रों के लिए खुशखबरी। Goa से ज्यादा बिहार में घूमना पसंद करते हैं विदेशी। एशिया कप का शेड्यूल हुआ जारी। अब चलिए बढ़ते हैं पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। B T S C Patna ने बारह हजार सात सौ इकहत्तर पदों पर निकाली बम्पर भर्तियां। Bihar technical service commission B T S C Patna ने E C G technician, X-ray technician, operation theatre assistant और female health worker A N M के कुल मिलाकर बारह हजार सात सौ इकहत्तर रिक्त पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो आवेदक को टेन प्लस टू भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, अंग्रेजी के साथ उत्तीर्ण होने के साथ ही पद से संबंधित डिसिप्लिन में बैचलर डिग्री या डिप्लोमा कोर्स पास होना जरूरी है। वहीं female health worker A N M के लिए महिला आवेदक को auxiliary nurse midwife training course pass होना जरूरी है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इन पदों से जुड़ी हुई समस्त जानकारी और आवेदन करने के लिए इस वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक पर जरूर क्लिक करें। आवेदन करने की अंतिम तारीख एक सितंबर दो हज़ार बाईस तक है। विस्तृत जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट परीक्षा dot N I C dot in या B T S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर चेक कर सकते हैं। सातवें चरण की शिक्षक बहाली के लिए आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अहम सूचना। बीते दो दिनों से एस टी ई टी और सी टी ई टी उत्तीर्ण छात्र छात्राओं ने बिहार में सातवें चरण के शिक्षक नियोजन की मांग को लेकर प्रदर्शन शुरू कर दिया है। शिक्षक अभ्यर्थियों का कहना है कि इकतीस जुलाई तक नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ करने का टाइमलाइन दिया गया था। इकतीस जुलाई तक प्रक्रिया नहीं प्रारंभ होने के कारण मजबूरी में हम लोगों को आंदोलन करना पड़ रहा है। इसके बाद अब शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने सातवें चरण के शिक्षक बहाली को लेकर बड़ा बयान दिया है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि अगस्त महीने के आखिर तक छठे चरण की शिक्षक बहाली की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद सातवें चरण की शिक्षक बहाली शुरू कर दी जाएगी। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे सबा करीम की। बिहार की धरती पर जन्म लिए अनेकों हस्तियों ने अपने टैलेंट और प्रतिभा के बदौलत देश और विदेशों में बिहार का नाम रोशन किया है। उन्हीं में से एक है सईद सबा करीम। इनका जन्म बिहार की राजधानी patna में चौदह नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। उन्होंने सेंट जेवियर्स हाई स्कूल से प्रारंभिक शिक्षा ली। सबा करीम दाएं हाथ के बल्लेबाज और एक विकेट कीपर थे। सबा करीम ने महज पंद्रह वर्ष की आयु में अपनी हाई स्कूल की शिक्षा लेने के तुरंत बाद प्रथम श्रेणी के क्रिकेट खेलने की शुरुआत की। उनका क्रिकेट करियर ज़्यादा दिन तक नहीं रहा। आंख में चोट लगने की वजह से वो आगे नहीं खेल पाए। सबा करीम ने टिस्को के कॉर्पोरेट कम्युनिकेशंस डिवीजन में काम किया। सबा करीम को वर्ष दो हज़ार अठारह में ए बी सी सी आई का नया जनरल मैनेजर बनाया गया। इस पद पर करीम को कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को निभाने का मौका मिला।
Goa से ज्यादा बिहार में घूमना पसंद करते हैं विदेशी पर्यटक। बिहार में सरकार द्वारा पर्यटन को बढ़ावा दिया जा रहा है, इसको लेकर कई विशेष पहल भी की जा रही है। नतीजतन लोग गोवा छोड़कर बिहार के पर्यटक स्थलों पर घूमना पसंद कर रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि पर्यटन मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार विदेशी पर्यटकों के आने के मामले में बिहार देश के शीर्ष दस राज्यों में शामिल है। सबसे अधिक विदेशी पर्यटक महाराष्ट्र आ रहे हैं। बिहार में विदेशी पर्यटकों के आने का अनुपात चार दशमलव दो फीसदी है, जो गोवा से अधिक है। इन सूची में बिहार नौवें स्थान पर काबिज है। बिहार में अब आधार से जोड़ा जाएगा मतदाता पहचान पत्र। अब आधार कार्ड के साथ जोड़ा जाएगा। बता दें कि बूथ लेवल अधिकारियों के द्वारा घर घर जाकर मतदाताओं से उनका आधार जमा किया जा रहा है। आपको बता दें कि मतदाता पहचान पत्र को आधार कार्ड के साथ लिंक करवाना मतदाता की स्वेच्छा है। साथ ही यह भी कहा गया है कि कोई मतदाता से जबरदस्ती नहीं करवा सकता है। बता दें कि नवंबर महीने में अग्रिम मतदाता पहचान के लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस बार से युवा सत्रह साल की उम्र से ही मतदाता पहचान पत्र के लिए आवेदन कर सकते हैं। Sahebganj व Muzaffarpur सहित नेपाल जाना अब होगा और भी आसान। बिहार का पथ निर्माण विभाग लगातार सड़कों के जाल बिछाने के प्रयास में जुटी है ताकि यात्रियों को सरल एवं सुगम रास्ता मिल सके। इसी कड़ी में अब Sahebganj से Muzaffarpur का सफर अब और आसान हो जाएगा। सरकार इन दोनों शहरों को जोड़ने के लिए भारतमाला योजना अंतर्गत विस्तृत परियोजना प्रतिवेदन तैयार कर रही है। शीघ्र ही इसके लिए जमीन अधिग्रहण की कार्रवाई प्रारंभ कर दी जाएगी। इसके निर्माण से बिहार के Sahebganj और Muzaffarpur की दूरी कम हो जाएगी। इसके साथ ही नेपाल जाने वाले लोगों का सफर भी आसान हो जाएगा। इसकी जानकारी बीते दिन पथ निर्माण मंत्री ने दी है। इसको लेकर विगत एक माह के अंदर लगभग बारह हजार छह सौ चार दशमलव पाँच एक करोड़ की लागत से कुल दो सौ उनतीस दशमलव दो आठ दो किलोमीटर लंबाई के कुल सात राष्ट्रीय उच्च पथ की परियोजनाओं का निविदा निर्गत किया जा चुका है, जो एक बड़ी उपलब्धि है। प्रदेश के ज्यादातर जिलों में बारिश के आसार। प्रदेश के कई जिलों में पिछले दिनों झमाझम या फिर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई है, जिसके बाद से प्रदेश के लोगों को गर्मी से थोड़ी बहुत राहत जरूर मिली है, लेकिन किसानों के लिए यह काफी संतोषजनक नहीं है। बता दें कि यह समय धान की खेती का है और इसमें पानी की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। ऐसे में अगर बारिश नहीं होती है तो किसानों को काफी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। बुधवार को लेकर जारी अपडेट में बताया गया है कि प्रदेश के सभी जिलों में एक या दो स्थानों पर वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। बता दें कि नेपाल में हो रही बारिश की वजह से उत्तर बिहार की कई नदियां उफान पर हैं, जिसके कारण उत्तर बिहार के कई जिलों में नदियों का पानी गांव में घुसने लगा है। बिहार के कुल दो सौ चौंसठ सी ओ को भारी पड़ी काम में लापरवाही। बिहार में जमीन पर अवैध कब्जे की शिकायत हमेशा आती रहती है। वहीं अब अतिक्रमण के मामले में प्रतिवेदन न देने वाले राज्य के दो सौ चौंसठ सी ओ को चेतावनी दी गई है। इन्हें पंद्रह दिनों का समय दिया गया है। इस अवधि में रिपोर्ट नहीं भेजते हैं तो इनके खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत कुमार राय के बार बार आदेश के बावजूद अतिक्रमण हटाने के मामले में निर्णायक सफलता नहीं मिल रही है। यह मामला विधानसभा में उठता है। जनता दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में भी किसी न किसी जिले से अतिक्रमण की शिकायत आती रहती है। अब छूटे हुए घरों में छह माह के अंदर मुहैया कराई जाएगी नल जल कनेक्शन। सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक हर घर नल का जल और गली नली योजना को अब राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में जो नल जल और गली नाली पक्कीकरण योजना से छूटे हुए हैं, वैसे घरों और बसावटों में छह माह के अंदर यह सुविधा बहाल की जाएगी। जिलाधिकारी स्वयं इन कार्यों की मॉनिटरिंग करेंगे। इसको लेकर पंचायती राज विभाग ने सभी जिलाधिकारियों को निर्देश जारी किया है। मालूम हो कि विभाग ने जिलाधिकारियों को एक पत्र लिखा है। इस लिखे पत्र में कहा गया है कि जिलों से प्राप्त रिपोर्ट की समीक्षा में यह बात सामने आई है कि विभिन्न कारणों से विभिन्न गांवों के कुछ बसावटों और घरों में नल जल और गली नाली पक्कीकरण का कार्य नहीं हो सका है। गणित और विज्ञान विषय में रुचि रखने वाले छात्रों के लिए खुशखबरी। बिहार में गणित और विज्ञान विषय में रुचि रखने वाले छात्रों के लिए अच्छी खबर है। विज्ञान और गणित विषय के प्रति स्कूली बच्चों की रुचि बढ़े, इसके लिए स्कूलों में गणित और विज्ञान क्लब खोले जाएंगे। आपको बता दें कि राज्य के पचहत्तर हजार चार सौ चौबीस स्कूलों में इसे खोला जाएगा। इसमें माध्यमिक और उच्च माध्यमिक नौवीं से बारहवीं तक के नौ हजार दो सौ तिरासी और प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल शामिल हैं। क्लब का गठन प्राचार्य करेंगे। नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा में बीस विद्यार्थियों का समूह रहेगा। वहीं कक्षा एक से आठवीं में छठी, सातवीं और आठवीं कक्षा के कुल बीस विद्यार्थी का समूह रहेगा। इसमें दस छात्र और दस छात्राएं होंगी। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व या वी टी आर भारत के सबसे प्रमुख टाइगर रिजर्व में से एक है। बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले में भारत नेपाल सीमा के पास स्थित यह टाइगर रिजर्व लगभग आठ सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान और वाल्मीकि वन अभ्यारण्य शामिल हैं। यह टाइगर रिजर्व भारत का अठारहवां टाइगर रिजर्व है और बाघों की आबादी के मामले में चौथे स्थान पर है। कुछ स्रोतों के हवाले से हाल ही में यहाँ बाघों की संख्या बढ़कर चालीस से पचास हो गई है। यहाँ सिर्फ बाघ ही नहीं, आपको तेंदुआ, उदबिलाव, हिरन, काले हिरन और एक सींग वाले गैंडे के साथ साथ सोलह और भी ऐसे स्तनधारी जानवर देखने को मिलेंगे। वहीं पर्यटन विभाग की वी टी आर में सैलानियों की सुविधा और मनोरंजन की व्यवस्था के लिए लगातार काम कर रही है। अगर आप जंगली जीव और प्रकृति की सुंदरता के आदी हैं तो आप बिहार में टाइगर रिजर्व जरूर जाएं। पिछले साल के मुकाबले इस साल Bihar Police ने की चालीस प्रतिशत से अधिक गिरफ्तारी। Bihar Police ने साल दो हज़ार बाईस के शुरुआती छह महीनों में सवा लाख से भी ज़्यादा गिरफ्तारी की है। पुलिस मुख्यालय ने साल दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस के मुकाबले इस वर्ष के छह महीने में हुई कार्रवाई का तुलनात्मक रिपोर्ट जारी किया है। गिरफ्तारी के मामले में यह बीते वर्ष के मुकाबले चालीस दशमलव छह प्रतिशत अधिक है। पुलिस मुख्यालय के मुताबिक वर्ष दो हज़ार इक्कीस में पहले छमाही में नब्बे हजार एक सौ अड़तीस गिरफ्तारी हुई थी। वर्ष दो हज़ार बाईस की इस अवधि में गिरफ्तारी की संख्या एक लाख छब्बीस हजार दो सौ चौवन रही। हालांकि कुख्यातों की गिरफ्तारी में कमी दर्ज की गई है।
स्कूलों में रविवार की जगह शुक्रवार की छुट्टी को लेकर पक्ष विपक्ष हमलावर। बिहार के kishanganj जिले के कुछ उर्दू माध्यमिक विद्यालयों में रविवार की जगह जुम्मे के दिन साप्ताहिक छुट्टी देने के मामले में बिहार की तमाम राजनीतिक पार्टियों में तनातनी शुरू है। इसको लेकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इसे शरिया कानून का नाम दिया था। वहीं इस जदयू नेता और बिहार सरकार में मंत्री जमा खान ने कहा कि बिहार के स्कूलों में शुक्रवार को छुट्टी होगी तो दिक्कत क्या है। उन्होंने कहा कि शुक्रवार को छुट्टी पहले भी होती रही है, ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि जो लोग इस पर सवाल उठा रहे हैं उससे कहना चाहूंगा कि सुर्खियों में आने के लिए इस तरह की बातें करना सही नहीं है। Bhola Yadav और हृदयानंद की सी बी आई रिमांड में रहने की तारीख बढ़ी। हाल ही में I R C T C घोटाले के मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी माने जाने वाले Bhola Yadav के साथ साथ रेलवे कर्मी हृदयानंद चौधरी को सी बी आई ने गिरफ्तार किया था, जिसके बाद सी बी आई ने सात दिनों के लिए Bhola Yadav और हृदयानंद चौधरी को रिमांड पर रखा, जहां दो अगस्त को इन दोनों की कोर्ट में सुनवाई होनी थी। अब इसके बाद खबर यह आई है कि इस मामले में कोर्ट ने आगे की पूछताछ के लिए Bhola Yadav और हृदयानंद की सी बी आई रिमांड पाँच अगस्त तक बढ़ाने का आदेश दिया है। परिवारवाद वाले बयान पर भाजपा को जदयू का समर्थन। भाजपा की कार्यकारिणी समिति की बैठक में शामिल होने आए भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा बिहार में ऐसे ऐसे बयान देकर चले गए कि विपक्षों में इसको लेकर खलबली सी मची हुई है। राजधानी patna में दो दिन पहले भाजपा के संयुक्त मोर्चा की बैठक को संबोधित करते हुए जे पी नड्डा ने परिवारवाद वाली पार्टियों पर हमला करते हुए कहा था कि आने वाले समय में ऐसी सारी पार्टियां खत्म हो जाएंगी, सिर्फ भाजपा ही बची रहेगी, क्योंकि यह पार्टी सिद्धांतों से चलती है। इस पर राजद ने कड़ी आपत्ति जताई थी। हालांकि भाजपा को जदयू का समर्थन मिला है। पार्टी के कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे विजय कुमार चौधरी ने कहा कि इसमें उन्होंने गलत क्या कहा है। जदयू का यही मानना है कि परिवारवाद के सहारे किसी पार्टी को लंबे समय तक नहीं चलाया जा सकता है। तेजस्वी ने कहा, हार या जीत से मत डरो, बस खेल खेलो। आजकल नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अपने सेहत को लेकर खास ख्याल रख रहे हैं और आए दिन अपने नए नए क्रियाकलापों के साथ सामने आते हैं। तेजस्वी कभी क्रिकेट खेलते हुए वीडियो साझा करते हैं तो कभी जीप को धक्का देते हुए। इस बीच तेजस्वी यादव ने बीते दिन उन्होंने टेबल टेनिस पर हाथ आजमाया। फेसबुक पर उन्होंने वीडियो साझा करते हुए लिखा कि हार या जीत से मत डरो, बस खेल खेलो और अपना सर्वश्रेष्ठ दो। वीडियो देख यूजर खूब कॉमेंट भी कर रहे हैं। इस जाति को न्याय दिलाने के लिए केंद्रीय मंत्री से मिले चिराग पासवान। चिराग पासवान बीते दिन भारत के केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री किरेन रिजिजू से मिलकर पत्र सौंपा और कहा है कि लोहार जाति उन्नीस सौ छप्पन से संविधान के शेड्यूल में अनुसूचित जनजाति के सूची में अधिसूचित है। उन्नीस सौ छिहत्तर संविधान संशोधन अनुसूचित जाति या जनजाति के सूची में हिंदी में लोहार या लोहरा अनुसूचित जाति की सूची में शामिल है, लेकिन इन अधिसूचनाओं का उल्लंघन करते हुए पूर्व की सरकार ने एक्ट अड़तालीस बाई दो हजार छह लाकर हिंदी में लोहार और अंग्रेजी में लोहरा शब्द उच्चारित किया, जो असंवैधानिक, गैरकानूनी और निरर्थक है। बिहार में लोहरा नाम की कोई जाति नहीं है। चिराग ने कहा कि बिहार के लोहार जाति को न्याय मिले, इसके लिए संसद में गैर सरकारी बिल लाने की आवश्यकता है। इस दिशा में मैं स्वयं प्रयासरत हूँ।
मुकेश सहनी ने राजद को दिया बड़ा झटका। आखिरकार मुकेश सहनी का राज्य के अलग अलग जिलों में घूम घूम कर लोगों से मिलना काम कर रहा है। आपको बता दें कि मुकेश सहनी ने राजद को बड़ा झटका दिया है। राजद नेता मिथिलेश विजय वी I P में शामिल हो गए हैं। वी I P के अध्यक्ष मुकेश सहनी ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई और पार्टी में स्वागत किया। इस दौरान सहनी ने वी I P को सभी जाति की पार्टी बताया। मालूम हो कि आजकल मुकेश सहनी लोगों के बीच घूम घूम कर अपनी पार्टी को मजबूत करने की कोशिश में है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। संयुक्त राज्य अमेरिका ने दो हज़ार छह में कहा कि वह भारत को यूरेनियम संवर्धन में सहायता नहीं देगा। मुंबई के बांद्रा में उन्नीस सौ अंठानवे को इमारत ढहने से पैंतीस व्यक्तियों की मौत हुई। महिलाओं के यौन उत्पीड़न के खिलाफ दो हज़ार बारह में कार्यस्थल पर सुरक्षा विधेयक दो हज़ार दस पारित हुआ। पंचवटी, यशोधरा, साकेत जैसी कालजयी रचनाओं के कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म अठारह सौ छियासी को आज ही के दिन हुआ था। भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारी और पाकिस्तान में प्रथम उच्चायुक्त श्री प्रकाश का जन्म अठारह सौ नब्बे को हुआ था। भारतीय गीतकार और शायर शकील बदायूनी का जन्म उन्नीस सौ सोलह को हुआ था। भारतीय संगीतकार तथा बाल अभिनेता जयदेव का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। भारतीय क्रिकेटर गोपाल शर्मा का जन्म उन्नीस सौ साठ को हुआ था। पंजाबी गायक मनमोहन वारिस का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। भारतीय फुटबॉलर सुनील छेत्री का जन्म उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। महात्मा गांधी के पुत्र और प्रसिद्ध पत्रकार देवदास गांधी का निधन उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध आध्यात्मिक चिंतक तथा वेदांत दर्शन के विश्व प्रसिद्ध विद्वान स्वामी चिन्मयानंद का निधन उन्नीस सौ तिरानवे को हुआ था। और आज ही के दिन भारत में हृदय प्रत्यारोपण दिवस मनाया जाता है। एशिया कप का शेड्यूल हुआ जारी। एशिया कप दो हज़ार बाईस के पूरे शेड्यूल का ऐलान हो गया है। सत्ताईस अगस्त से एशिया कप दो हज़ार बाईस टूर्नामेंट की शुरुआत हो जाएगी, जबकि अट्ठाईस अगस्त को चीर प्रतिद्वंदी भारत और पाकिस्तान का आमना सामना होगा। एशिया कप फाइनल ग्यारह सितंबर को खेला जाएगा। गौरतलब है कि लंबे समय के बाद एशिया कप टूर्नामेंट की वापसी हुई है और इस बार यह टूर्नामेंट पचास ओवर फॉर्मेट के बदले टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला जाएगा। पहले एशिया कप का आयोजन श्रीलंका में होना था, लेकिन वहां के हालात को देखते हुए टूर्नामेंट का आयोजन अब यू ए ई में किया जाएगा। पैन कार्ड खो जाने पर करें यह काम। इनकम टैक्स रिटर्न भरने और बैंक से बड़े लेन देन करने के लिए पैन कार्ड अनिवार्य हो गया है। सबसे अहम यह है कि यदि आपका पैन कार्ड कहीं खो गया है या बारिश में खराब हो गया है तो आपको I T R file करने में दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में हम आपको बताएंगे कि पैन कार्ड खो जाने पर आप कैसे आसानी से ई पैन डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको ई पैन डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आयकर विभाग के e filing portal income tax dot G O V dot in पर जाएं। इसके बाद इंस्टेंट ई पैन ऑप्शन से न्यू ई पैन ऑप्शन को सेलेक्ट करें। दिए गए विंडो में आपको पैन नंबर और आधार कार्ड का नंबर एंटर करना होगा। इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस के ऑप्शन को एक्सेप्ट करें। इस प्रोसेस के बाद ओ टी पी एंटर करें और डिटेल को चेक करके सबमिट बटन पर क्लिक करें। इसके बाद ई पैन कार्ड पी डी एफ आपके रजिस्टर्ड ईमेल I D पर भेज दी जाएगी।
सातवें चरण में शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थी का आंदोलन जारी। बिहार में सातवें चरण की नियुक्ति को लेकर शिक्षक अभ्यर्थियों का आंदोलन जारी है। पिछले दिनों बिहार प्रारंभिक युवा शिक्षक संघ के बैनर तले बिहार के प्रारंभिक स्कूल में सातवें चरण की नियुक्ति की मांग को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी गर्दनी बाग धरना स्थल पर आंदोलनरत हैं। आंदोलन करने में कई महिलाएं भी शामिल हैं जो कि अपने बच्चों के साथ धरना दे रही हैं। इधर अभ्यर्थियों का कहना है कि तीन साल से वे बहाली की इंतजार कर रहे हैं, लेकिन शिक्षा विभाग द्वारा सिर्फ आश्वासन दिया जा रहा है। इससे अभ्यर्थियों का सब्र का बांध टूट रहा है। कहा कि शिक्षक अभ्यर्थी आंदोलन करने को विवश हैं। उपस्थित कई छात्रों ने कहा कि लाखों सीट खाली होने के बाद भी शिक्षा विभाग शिक्षकों की भर्ती नहीं कर रहा है। मतदाता सूची के पुनरीक्षण में सहयोग करेंगे राजनीतिक दल। बिहार में मतदाता सूची के पुनरीक्षण के दौरान राज्य के प्रमुख राजनीतिक दल सहयोग करेंगे। बीते दिन मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बिहार एच आर श्रीनिवास की अध्यक्षता में निर्वाचन विभाग के सभागार में राज्य के मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के साथ बैठक हुई। इसमें विभिन्न राजनीतिक दलों के प्रतिनिधि शामिल हुए। बैठक में सी ई ओ बिहार ने सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा दिए गए दिशा निर्देश की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अब मतदाता सूची में नाम शामिल करने को लेकर चार अर्हता तिथि निर्धारित की गई है। जेडीयू के वरिष्ठ नेता वशिष्ठ नारायण सिंह की तबीयत में आई सुधार। हाल ही में जनता दल यूनाइटेड के राज्यसभा सांसद और पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह की तबीयत खराब हो गई थी, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए दिल्ली एम्स ले जाया गया था। हालांकि अब वो पहले से ठीक है। वशिष्ठ नारायण सिंह पिछले दिनों जब बीमार हुए तो उन्हें patna से दिल्ली लाया गया था और दिल्ली एम्स में उनका इलाज चल रहा था, लेकिन एम्स से अब उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जा चुका है और वह अपने दिल्ली स्थित आवास पर हैं। तबीयत में सुधार होने के बाद पूर्व प्रदेश अध्यक्ष पार्टी के नेताओं से मुलाकात भी करने लगे हैं।
बिहार में मिले कोविड उन्नीस के दो सौ से भी कम मामले। बिहार में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक सौ अस्सी मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या एक हज़ार तीन सौ सात पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में चार, औरंगाबाद, बांका और बेगूसराय में एक, भागलपुर में ग्यारह, भोजपुर और बक्सर में एक, दरभंगा में तीन, पूर्वी चंपारण में दो, गया में आठ, kaimur में दो, katihar में एक, khagaria में पाँच, kishanganj में एक, madhubani में चार, munger में एक, Muzaffarpur में आठ, Nalanda में चार, patna में छिहत्तर, purnea में चार, rohtas में आठ, saharsa और samastipur में दो, saran में चार, Shiekhpura में दो, sitamarhi और siwan में एक, supaul में नौ और vaishali में आठ मामले की पुष्टि हुई है और दो ऐसे मरीजों की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है जो दूसरे राज्य के हैं, लेकिन सैंपल बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख उन्नीस हजार नौ सौ छत्तीस सैंपल की जाँच की गई है। इस दौरान दो सौ तिहत्तर मरीज ठीक होकर घर भी वापस लौटे हैं।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिखकर दिया था। जिन्होंने पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है आकाश कुमार सिन्हा, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, बासुकी पंजियारा, आसिफ रेजा, अमर कुमार, विनोद शाह, शिवनाथ कुमार, नुन्नू कुमार, विकास कुमार और नीतीश कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है कि आपके क्षेत्र में मिलने वाली प्रसिद्ध मिठाई कौन सी है? क्षेत्र का नाम सहित अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। बिहार की तमाम खबर के साथ अपडेट रहने के लिए देखते रहें Bihari news और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।